हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study iq में और मैं अभिनव राज आपके लिए बिहार स्पेसिफिक टॉपिक लेकर आ गया हूं। और आज हम बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण को देखने वाले हैं, यानी Bihar Economic Survey, जिसका कि ये पार्ट थ्री है। पार्ट वन और पार्ट टू ऑलरेडी आप देख चुके हैं और यहां पर कुल मिला के छह चैप्टर्स को डिस्कस किया जा चुका है। आज हम शुरू करने वाले हैं चैप्टर नंबर सेवन से, जो कि है एनर्जी सेक्टर। एनर्जी यानी कि ऊर्जा, और एनर्जी जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो डिसाइड करता है कि आपकी इफिशियंसी कितनी है और कितनी रहने वाली है और आप किस तरीके से अपने रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन करते हैं। अब जितना ज्यादा हम स्मार्टली एनर्जी का प्रोडक्शन करें या एनर्जी को सेव करें, वो सारा हमारे लिए और हमारी अपकमिंग जनरेशंस के लिए काफी क्रूशियल है। इन्हीं चीजों को देखते हुए हम कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी को छोड़ के non conventional sources of energy की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, अक्षय ऊर्जा की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। और अगर non conventional non fossil fuels में कुछ बिहार कर रहा है तो उसको हम एप्रिसिएट करेंगे। तो इस टॉपिक को, आ, यानी चैप्टर नंबर सेवन को देखने से हमें यही पता चलेगा कि स्टेट गवर्नमेंट के तरफ से क्या कुछ सार्थक प्रयास किए जा रहे हैं। चलिए तो देखिए, जो per capita consumption of energy है ये बताता है कि कोई राज्य या कोई देश, कोई प्रदेश कितना विकसित है। डेवलप्ड कंट्री रहेगा तो वहां पर लोग जो है मैक्सिमम एनर्जी का यूटिलाइजेशन करेंगे। सबसे अधिक, अ, यूएसए वगैरह के जो व्यक्ति हैं वो एनर्जी कंज्यूम करेंगे पर कैपिटा, क्योंकि हर चीज जो है ना बिजली से, अ, अ, चलने वाले वहां पर ऑपरेटर्स हैं। जैसे जैसे हम, अ, डेवलपमेंट से, डेवलप्ड कंट्री से अंडर डेवलप्ड की तरफ आ जाएं, डेवलपिंग फिर अंडर डेवलप्ड, नॉन डेवलप्ड, इस तरीके से आप सोच लीजिए तो आप देखेंगे कि जो प्राइमरी स्टेज में लोग रह रहे हैं वहां पर बिजली का कोई यूज नहीं है एज सच, ठीक। और जितना अधिक अगर कहीं पे पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन है, यानी वो बता रहा है कि वहां पर उतना डेवलपमेंट है, या पिछले वर्षों के तुलना में अभी का अगर समय देखा जाए तो अगर पर कैपिटा एनर्जी कंजम्पशन बढ़ा है, यानी हम यहां पर डेवलप हो रहे हैं। तो ये हमारे राज्य का भी राइज हुआ है। दो सौ तीन किलोवाट आवर्स जो हुआ करता था दो हज़ार चौदह-पंद्रह में, उससे बढ़ के साढ़े तीन सौ किलोवाट आवर हो गया।
यहां पर बहत्तर परसेंट की ग्रोथ नजर आती है छह वर्षों में, और जो पीक डिमांड है उसमें भी हमें ग्रोथ देखने को मिलता है। ओवरऑल जो एग्रीगेट कंजम्पशन है बिजली की, यानी जितना भी राज्य के द्वारा बिजली का यूज किया जा रहा है, वो स्टेट गवर्नमेंट करे या प्राइवेट सेक्टर करे, हाउस होल्ड करे, बिजनेस हाउस करे, सब कुछ मिला के देखें तो यहां पर भी हमें 45 परसेंट का इजाफा दिखता है चार वर्षों में। अब ये सारे फिगर्स आप याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन हाँ आपको ट्रेंड को समझना है। इसी तरीके से पावर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमारी दो कंपनियां हैं और ये इस पूरे स्ट्रक्चर को समझ लेंगे तो थोड़ा सही रहेगा। Static सेक्शन जब हम कवर करते हैं तो वहां पर इन चीजों को हम डिस्कस कर लेते हैं। वैसे बिहार में दो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं, गंगा नदी के नॉर्थ के लिए north Bihar power distribution company और दक्षिण बिहार के लिए south Bihar power distribution company यानी एसबीपीडीसीएल। और हम देखें तो सारे मिला के इस तरीके से दो जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनियां हैं ये मिला के टोटल 169.4 लाख इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर्स हैं। और यहां पर हम क्या देखते हैं कि चार वर्षों में तिरसठ परसेंट का ग्रोथ हुआ है। तो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के स्कीम्स चल रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के स्कीम्स चल रहे हैं, उनका यहां पर यह समझ आता है कि ग्रास रूट लेवल पे काम हुआ है, तभी तो यहां पर हमें इजाफा देखने को मिलता है। जो जनरेशन है और परचेज है पावर का, net of central transmission loss, क्योंकि अगर हम बिजली तैयार करते हैं और एक जगह से दूसरे जगह भेजते हैं तो इस बीच में आने के प्रक्रिया में भी वहां ट्रांसमिशन के लॉसेज होते हैं। उन लॉसेज को हटा दीजिए और उसके बाद जो हमारा जनरेशन और परचेज है यहां पर भी हमें चौदह परसेंट का ग्रोथ दिखता है। जब बिजली की प्रोडक्शन बढ़ी, बिजली का कंजम्पशन बढ़ा, तो राज्य के लिए रेवेन्यू भी बढ़ना चाहिए, राजस्व का जो यहाँ पे कलेक्शन है वो बढ़ना चाहिए, तो बढ़ा है। ये सब कुछ आप समझ गए, यानी यहाँ पर जो ग्राफ है इलेक्ट्रिसिटी को लेके वो इंक्रीजिंग है, पॉजिटिव हमें डायरेक्शन दे रहा है। और यहाँ पर Bihar state hydro electricity power corporation का भी जिक्र किया गया है कि यहाँ पर कई सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। और जो दसवां पंचवर्षीय योजना था, टेंथ फाइव ईयर प्लान था, तो यहाँ पर बीएसएचपीसी यानी कि Bihar state hydro electric power corporation जो है ये स्टार्ट किया गया था। और यहाँ पर हम पॉसिबिलिटीज को देख रहे थे, बिहार में तलाश रहे से बिहार में पॉसिबिलिटीज को तलाश रहे थे। और अभी के लिए ये संख्या याद कर लीजिए कि हमारे बिहार में टोटल तेरह माइनर हाइडल प्रोजेक्ट्स हैं जो कि ऑपरेशनल हैं, और टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन हाँ चौवन दशमलव तीन मेगावाट है। और यहाँ पर यही जो इंस्टीट्यूट है यानी Bihar state hydroelectric power corporation, यहाँ पर ये सोलर प्लांट जो है वो इंस्टॉल करेंगे रूफ टॉप पर, बिल्डिंगों के छत पर। इनके द्वारा ही ये बातें की जा रही हैं। एमसीक्यू वगैरह में ये पूछा जा सकता है। और ये 10 मेगावाट सोलर पावर की बातें की जा रही हैं।
और जो इलेक्ट्रिसिटी को प्रमोट करने वाली स्कीम्स हैं बिहार में, उसमें दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, integrated power development scheme, real time data acquisition system और रेसिडेंशियल सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट, ये सब इंपॉर्टेंट हैं। पावर का अवेलेबिलिटी यानी कि इसकी कितनी उपलब्धता है, इस बात को हम समझेंगे तो इससे पता चलता है कि पीक डिमांड वगैरह बढ़ा है, वो सब कुछ ग्रोथ है, इसी बात को यहाँ रिपीट किया गया है और यहाँ पर इस ग्राफ के मदद से भी समझाने का कोशिश किया गया है। और जिस ट्रेंड को देखें तो हमें इंक्रीजिंग नजर आ रहा है साल दर साल। यहाँ पर मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना के बारे में थोड़ा जान लेना चाहिए कि ये नाम से ही पता चल रहा है कि ये एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए होगा और दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना के अंतर्गत ही आता है। और जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह डेवलप किए गए ताकि सही से इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाई जा सके, ट्रांसमिशन लॉसेज ना हो, चोरी कोई ना करे, साथ ही साथ जो ऐसे किसी भी तरीके से बांस बल्ला यानी टेम्पररी अरेंजमेंट पर अगर बिजली एक जगह से दूसरे जगह भेजी जाती थी तो बहुत लोग जो हैं इसे इसके चपेटे में आ जाते थे, जान जाती थी, जानवर मारे जाते थे, पशु मल गरु मवेशी ये सब ना मरे, यही सब बातों को देखते हुए यहाँ सही इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जा रहा है, इसे खेतों में भी मदद मिल रही है। तो मुख्यमंत्री कृषि विद्युत संबंध योजना हो गया, ये इंपॉर्टेंट है। यहां पर बताया गया है percentage distribution of effective consumers by different types. तो यहां पर देख लीजिए बिहार में मेनली दो टाइप है, एक डोमेस्टिक और कमर्शियल। तो ट्रेंड देखने से पता चलता है कि डोमेस्टिक कंज्यूमर्स में कमी आई है, कमर्शियल कंज्यूमर्स जो है वो बढ़े हैं। ये एक नॉर्मल सी बात है, बस दिमाग में रख लीजिए। जो हम दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना की बात कर रहे थे तो इसमें क्या पर्पस है इसका कि इंप्रूव करे कनेक्टिविटी रूरल एरियाज के लिए है, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए है खासकर, ये समझ लीजिए। सारे के सारे 38 जिलों को यहां पर इंक्लूड किया गया है और फुल्ली इलेक्ट्रीफाइड विलेजेस की बात की जा रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था और यहां पर सेपरेट सेपरेशन किया गया है एग्रीकल्चर और नॉन एग्रीकल्चर फीडर्स को, क्योंकि बिजली जो है खेत के पर्पसेज के लिए अलग होने चाहिए, हाउस होल्ड्स के लिए अलग चाहिए। जो खेतों में बिजली पहुंचाई जा रही है हो सकता है थोड़ी देर के लिए उसको काट लिया जाए, लेकिन हाउस होल्ड्स को ना काटा जाए, इस तरीके का डिफरेंस रखा गया है। यहाँ पे सब ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन इंफ्रा को मजबूत सुदृढ़ करने की बात की गई है। और यहाँ पर जो कंप्लीशन टारगेट है जो कि नहीं अचीव हुए थे राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना में, उसको कैरी फॉरवर्ड भी किया गया। इन बातों का भी ध्यान रखेंगे। रेसिडेंशियल सोलर रूफटॉप, अब जब हम इंटरनेशनल सोलर अलायंस की दुनिया भर में बात कर चुके हैं, जिसका हेडक्वार्टर खुद हमारे आ, मतलब कि गुड़गांव में है, इंडिया में है, और हम सौर्य पुत्र का कंसेप्ट लेकर आए, तो इसके बाद बिहार इसमें पीछे कैसे रह सकता था। इंडिया में जो भी काम हो रहा है सेंट्रल लेवल पर उसका सही जो है इंप्लीमेंटेशन स्टेट लेवल पर भी हो। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मिनिस्ट्री ऑफ न्यू और रिन्यूएबल एनर्जी जो है उसका जो फेज टू चला यहाँ पर, तो इसमें ये सारी बातें की गई हैं। और हमारा ये टारगेट है कि रूफ टॉप जो है ये एलोकेट किया गया पाँच मेगावाट का शुरू में, तीन मेगावाट जो है एसबीपीडीसीएल यानी साउथ बिहार को दिया गया और दो मेगावाट दिया गया नॉर्थ बिहार को 2019-20 के लिए। और यहाँ पर सब्सिडीज वगैरह की बात की गई है, छोड़ देते हैं अभी के लिए। और एक दो चीज और जान लीजिए, जैसे लोकेशन, जैसे आपसे अगर यही पूछ लिया जाए कि कांटी बिजली उत्पादन निगम कहाँ है तो आप बता सके कि ये नॉर्थ बिहार मुजफ्फरपुर में है। नबीनगर कहाँ है तो ये बिहार के औरंगाबाद में है। इस तरीके से पावर प्रोजेक्ट जो है और ये कहाँ पर है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बक्सर में सुपर प्रोजेक्ट है ये। और अल्ट्रा मेगा पावर प्रोजेक्ट कहाँ है तो बिहार के बांका डिस्ट्रिक्ट में। इस तरीके से थोड़ा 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 आइडिया रखना होगा। और Bihar state hydroelectric power corporation है, इस पर हम लोग चर्चा कर लिए। हमारे पास टोटल तेरह माइनर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं, ये जान लीजिए। यहाँ पर सूची दी गई है। और वैसे भी देख लीजिए कि ये जो अमेठी प्रोजेक्ट है ये रोहतास में है, ये जो तेजपुरा है ये औरंगाबाद में है, और जो पहरमा है ये रोहतास में, राजपुर जो है ये सुपौल में है, और मथौली जो है ये वेस्ट चंपारण में, रामपुर है रोहतास में, नटवर जो है ये भी रोहतास में है, सिपाहा जो है औरंगाबाद में, देहरा जो है वो औरंगाबाद में, वालीदाद और अरवल में, और बरवल जो है ये वेस्ट चंपारण में। यानी कि Rohtas, West Champaran, apart from this Aurangabad, Arwal, ये इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट्स हैं अगर माइनर हाइडल प्रोजेक्ट्स की बात करें। और इनके नाम एक बार देख लीजिए, अमेठी, तेजपुरा, पहरमा, राजापुर, मथौली, रामपुर, इस तरीके से कि अगर कुछ भी घुमा फिरा के कोई सवाल आ जाए या जगह ही आ जाए तो दिमाग में थोड़ा सा भी कहीं ना कहीं ये अटका रहे। अब हम अगले चैप्टर पर आ जाते हैं, रूरल डेवलपमेंट। ये जानना बहुत जरूरी है। हर जगह हम बात करते हैं कि हमें इनइक्वालिटीज को पाटना है, उसे कम करना है, और हम बात करते हैं कि हाँ सारे जगहों पर इक्वालिटी लाने का काम किया जाए। तो बिहार के लिए चुनौती और ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि बिहार में हम क्या देखते हैं कि 90 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो तो रूरल है, अप्रॉक्स 90 परसेंट। तो उनको सही ढंग से मेन लाइन में लाया जाए, दुनिया से कदम से कदम चला के चल सके। और देखिए इसमें अच्छी काम, अच्छे काम जो है हो रहे हैं। साढ़े बारह लाख से कहीं अधिक सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो हैं वो देखते हैं कि ये क्रेडिट लिंक्ड हैं बैंक्स के साथ, और यहाँ अच्छे खासे ट्रांजैक्शंस हुए हैं, फिगर्स वगैरह को छोड़ दिया जाए। और सितंबर 2021 तक जब ये सब सर्वे का काम किया जा रहा था तो 2500 से कहीं अधिक बैंक सखी जो हैं ये ऑपरेट कर रहे थे कस्टमर सर्विस पॉइंट्स को। यानी कि यहाँ सहकारिता जो है उसका एक बढ़िया एग्जाम्पल देखने को मिल रहा है। और वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन, आप समझते हैं कि कितना जरूरी है कि यहाँ फॉर्मल बैंकिंग सिस्टम से लोगों को जोड़ा जा सके ताकि उनको लोन लेने के लिए या किसी भी तरीके की फाइनेंशियल सर्विस के लिए आ, किसी अपने गांव के सेठ साहूकार के पास ना जाना पड़े, जो कि उनसे फिर इंटरेस्ट के नाम पर एक्सटॉर्शन करते हैं, 25% 36% इस तरीके के ब्याज दर लेते हैं। या खुदा ना खास्ता किसी भी फैमिली के जो ब्रेड अर्नर हैं उनकी डेथ हो जाती है किसी भी सरकमस्टांस में, तो फैमिली जो है वो रोड पर ना आ जाए, इन चीज़ों का भी ध्यान रहे, इसके लिए इंश्योरेंस वगैरह जो है इससे लोग जुड़े। तो यही सब कुछ वित्तीय समावेशन कहलाता है। और यहाँ पर जीविका जो है यहाँ पर फैसिलिटेट कर रही है linkage of more than 11 lakh self help group members to low cost insurance coverage. देखिए कम खर्च में लोगों को बीमा मिल सके, ये सब कितना इंपॉर्टेंट है। और इसमें जीविका जो है अच्छा रोल खेल रही है, प्ले कर रही है। और जीविका जो है ये देखते हैं कि इंप्लीमेंट की है health risk fund in 51,000 VOS to finance health related credit needs. ठीक है, जो यहाँ पर एक ग्रामीण क्षेत्र के लिए सोलर स्ट्रीट लाइट स्कीम है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जो एम्बिशियस प्रोजेक्ट है इसका नाम याद रख सकते हैं, स्वच्छ गांव समृद्ध गांव। जब आप पढ़ते हैं सात निश्चय तो वहां पर इन बातों पर ध्यान आपका जाता है। हम लोग बजट में चर्चा भी किए थे। तो जो चैप्टर 8 है इसमें आप क्या जान गए कि हमारी करीब 90% आबादी, मोर देन 89% जो पॉपुलेशन है वो रूरल है। जीविका इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। और ये भी आप जान सकते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप से बिहार की 10 लाख से कहीं अधिक महिलाएं जो हैं वो जुड़ चुकी हैं। ठीक है, और बिहार में फूड सिक्योरिटी को आ, मतलब देखते हुए इंश्योर करने के लिए हमारे पास पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन प्रणाली है, पीडीएस सिस्टम है, और जिससे कि स्पेशल अटेंशन दिया जाता है अल्ट्रा पुअर हाउस होल्ड्स को। और large number of rural household जो है बिहार में, जो कि शेड्यूल कास्ट कैटेगरी से, शेड्यूल ट्राइब कैटेगरी से, या फिर ऐसे हैं जिनके पास बासगीत नहीं है, रहने का घर नहीं है, होम स्टेट लैंड नहीं है, वो लैकिंग करते हैं, या उनके पास पक्का मकान नहीं है, तो इन तरीके के प्रोजेक्ट्स लाए जाए, इस तरीके के स्कीम्स लाए जाएं कि सभी का अपना घर हो और कोई भी बेघर ना हो। और इसी को देखते हुए, चूंकि मैं खुद रेवेन्यू सर्विस में हूं, तो मैं जानता हूं कि कितने अच्छे से इस पर काम किया जा रहा है। और हमें भी इस तरीके से टारगेट्स दिए जाते हैं कि जिन भी व्यक्तियों के अपने हाउस नहीं है या घर बनाने के लिए ज़मीन नहीं है, तो उनको बसाने के लिए ज़मीन भी उपलब्ध कराई जाती है। अगर ज़मीन नहीं है सरकार के पास, सरकारी ज़मीन उस क्षेत्र में, तो सरकारी ज़मीन की अभाव में प्राइवेट जमीन खरीद के सरकार उपलब्ध कराती है और फिर उस पर जो प्रधानमंत्री आवास योजना है उसके अंतर्गत घर वगैरह बन सके। तो ये जीविका आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे और कुछ नहीं भी जानते होंगे। तो इसका ओरिजिनल नाम जो है वो है Bihar rural livelihoods promotion society. ये एक सोसाइटी है, रजिस्टर्ड सोसाइटी है, जिसको पॉपुलरली जीविका कहते हैं। और देखते हैं कि ये रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट जो है राज्य सरकार का, उसके अंतर्गत काम करती है और इसका एक बहुत मेजर रोल हो गया है बिहार के इकोनॉमी में, सोशल लाइफ में, डेमोग्राफी में, हर जगह पे। ठीक है, तो जो स्मॉल स्केल प्रोजेक्ट से लॉन्च किया गया था 2006 में और इससे अभी कहीं ना कहीं 1.27 करोड़ रूरल फैमिली जो है वो जुड़ी हुई हैं और ये एम्पावर कर रहे हैं रूरल पुअर हाउस होल्ड्स को सोशली भी और इकोनॉमिकली भी। फार्म रिलेटेड लाइवलीहुड्स में देखें तो जीविका जो है ये काम कर रही है। कई तरीके के जो फूड की क्वालिटी है, जो ग्रेन्स की क्वालिटी है, उसको इंटेंसिफाई किया जाए तो राइस के लिए श्री टेक्निक, गेहूं के लिए एस डब्ल्यू आई यानी सिस्टम ऑफ व्हीट इंटेंसिफिकेशन, या पल्सेज और वेजिटेबल्स के लिए system of root intensification, system of crop intensification, overall इस तरीके से चलाए गए। फूड के लिए जो हम देखते हैं कि इसको सही ढंग से इसका वैल्यूएशन हो सके तो इसके लिए सही वैल्यू चेन होना चाहिए, पोस्ट हार्वेस्ट फैसिलिटीज होनी चाहिए। जैसे फल तैयार हो गया और रखने के लिए कोल्ड स्टोर ना हो तो कम दाम पे जल्दी से उस माल को खपाना होगा कि कहीं वो सड़ गल ना जाए। तो अगर सही हम इंफ्रा डेवलप कर लेते हैं और ईजियर मार्केट एक्सेस हो तो हम बेहतर पैसा कमा सकते हैं और यहाँ पर किसानों के जेब में एक्स्ट्रा इनकम होगा। तो इन चीज़ों पर भी काम किया जा रहा है। Off farm and non farm livelihood, कि ये तो खेतों से रिलेटेड जो जीविका का रोल है ये देखे। अपार्ट फ्रॉम दिस जो इंटीग्रेटेड पोल्ट्री डेवलपमेंट स्कीम है, जिससे क्या होगा कि लोग चूजा वगैरह रखेंगे, वो अच्छे कीमत पर बिकेंगे, इन चीज़ों का भी ध्यान रखा जा रहा है। और ये सब फिगर वगैरह छोड़ दीजिए। Animal and fisheries resource department जो है इनके द्वारा डिस्ट्रीब्यूशन किया गया था सत्तासी हज़ार गोट्स का, और फिर उनके हेल्थ के लिए, इनका ध्यान के लिए पशु सखी इस तरीके का स्कीम लाया गया। और यहाँ पर देखेंगे कि Aga Khan rural support programme चलाया गया। और जैसे झारखंड वगैरह में देखते हैं Jharkhand state livelihood promotion for society या गोट ट्रस्ट, इस तरीके के बहुत सारे अगर हम देखें बॉडी जो काम कर रहे हैं। जल जीवन हरियाली अभियान या मिशन जो है इसके बारे में तो आप सभी जानते हैं। और यहाँ पर फिश रेयरिंग वगैरह की भी बात की गई है, मत्स्य उत्पादन की बात की जा रही है। और जीविका जो है इसके द्वारा ही पायलट प्रोजेक्ट लाया गया था इंटीग्रेटेड फिशिंग फार्मिंग के लिए अररिया में। अब ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है। फिर मधुमक्खी के पालन वगैरह के लिए इस तरीके से हर एवेन्यू में देखेंगे कि जीविका का एक एक्टिव रोल है। और यहां पर अगर पूछ लिया जाए कि बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेजेस को स्ट्रेंथन करने के लिए प्रोक्योरमेंट ओरिएंटेशन और बेस्ट प्रैक्टिसेज, स्किल डेवलपमेंट के लिए जो ये जीविका है ये किस एक ब्रांड के साथ टाई अप की है या पार्टनरशिप, तो डाबर। डाबर को कौन नहीं जानता है, ये डाबर के साथ काम कर रहे हैं। और ये सब कुछ हो गया। Apart from this craft segment में paper lamp, file, folder, laptop bag, sari और ये जो मास्क वगैरह है सब कुछ बनाने में जीविका का रोल है। आर्ट फॉर्म में मधुबनी पेंटिंग, सुजनी और स्टोन आर्ट, ये सब Prelims में कई तरीके से पूछे जा सकते हैं। और फिर हम आगे क्या देखते हैं कि ऑनलाइन मोड हो, ऑफलाइन मोड हो, हर तरीके से कनेक्टिविटी की बात की जा रही है ऑनलाइन पोर्टल्स में। जैसे कि ये वेबसाइट है, यहाँ पर जीविका के प्रोडक्ट्स बिकते हैं, shop dot B R L P S dot in या जेम गवर्नमेंट का जो ई मार्केट प्लेस है, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, या ऑफलाइन में मेलों में, खादी मॉल में, वेलनेस मॉल में, business to business, business to customer, हर तरीके के मॉडल में ये काम कर रहे हैं। ग्रामीण बाजार का कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि सप्लाई चेन को स्ट्रेंथन किया जा सके। अभी के लिए हमारे पास 61 ग्रामीण बाजार हैं और हॉस्पिटल में जो व्यक्ति है भर्ती है उसके लिए खाने का व्यवस्था और जो अटेंडेंट हैं उनके लिए भी बेहतर खाने का व्यवस्था, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए दीदी की रसोई स्कीम लाई गई। क्या यहाँ पर जीविका के द्वारा कैंटीन्स जो हैं ये यहाँ पर सस्ते दरों पर अच्छे हेल्दी न्यूट्रियस खाना उपलब्ध कराया जाता है। शुरू में ये पायलट प्रोजेक्ट पर लाया गया था, लेकिन अभी अड़तीसों जिलों में ये फंक्शनल है। वित्तीय समावेशन के बारे में हम लोग थोड़ा बहुत देख लिए। Food security, national sorry nutrition and health, तो ये सब कुछ है। यहाँ पर आप थोड़ा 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 इंफॉर्मेशन रखें। और ये हरित जीविका हरित बिहार, ये क्या है? तो ये मिशन पाँच करोड़ के अंतर्गत आता है और हमें पाँच करोड़ इस तरीके से पौधों के सैपलिंग्स लगाने हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें 1.5 मिशन सबसे पहले आता है, यानी कि 2021-22 में हमें डेढ़ करोड़ इस तरीके से छोटे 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 पौधों को लगा देना है। और ये 5 करोड़ जब लग जाएंगे तो कितनी हरियाली होगी आप समझ सकते हैं, और ये कितने अच्छे से कार्बन का सिक्वेस्ट्रेशन करेगा, इन्वायरमेंट पर इफेक्ट क्या होगा, किस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग कम होगी, सारे पहलुओं को आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो दीदी की रसोई जैसे थी कैंटीन के लिए, इसी तरीके से यहाँ पर सैम्पलिंग्स के लिए हम देख रहे हैं कि 245 दीदी की नर्सरी जो है 245 ब्लॉक्स में खोले गए हैं। अब एस जे वाई यानी कि सतत जीविकोपार्जन योजना, तो यहां पर हम क्या देखते हैं कि ये टारगेट करता है कि एक लाख अल्ट्रा पुअर हाउस होल्ड्स को कवर किया जाए और यहां पर भी जीविका का एक एक्टिव रोल है। इसी तरीके से जो मनरेगा स्कीम है और जी जल जीवन हरियाली जो है, जिसके अंतर्गत जो हमारे पुराने बंद पड़े हुए रिचार्जिंग स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे जो चापाकल वगैरह हो गया, हैंडपंप वगैरह, ट्यूबवेल्स हो गया, उनको चालू किया जा रहा है, चेक डैम्स वगैरह बनाए जा रहे हैं, अदर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स, छोटे छोटे नदी, ड्रेन, ये सब हो गए, उनको साफ किया जा रहा है, मोटिवेट किया जा रहा है गाँवों को कि वो अपना स्ट्रक्चर बनाएं रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए, प्राइवेट बिल्डिंग्स में भी प्लांटेशन के कैंपेन्स वगैरह चलाए जा रहे हैं, ऑल्टरनेटिव क्रॉप्स बताया जा रहा है जो कम पानी ले, ड्रिप इरिगेशन यानी माइक्रो इरिगेशन टेक्निक जिसको कहते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग, इन चीज़ों पर विशेष तवज्जो है जल जीवन हरियाली स्कीम का। इसी तरीके से अभियान बसेरा, महादलित डेवलपमेंट स्कीम और गृहस्थालय योजना, इन चीज़ों पर भी काम किया जा रहा है ग्रामीण क्षेत्र में। तो कुछ कुछ अगर आपके दिमाग में नाम रहेगा तो उसको आप सही ढंग से यूटिलाइज कर सकते हैं, एग्जाम में बेहतर तरीके से बातों को प्रस्तुत कर सकते हैं आप मेंस के पर्सपेक्टिव से अगर बात की जाए तो। अब यहां पर जो हमारे वाटर है ना बिहार में, वो कंटामिनेटेड है। हम देख रहे हैं कि हमारे जो 38 जिले हैं उसमें से मैक्सिमम जिले किसी न किसी तरीके से कंटामिनेटेड हैं। जैसे कि 14 जिले जो हैं आर्सेनिक से प्रभावित हैं, 11 जिले फ्लोराइड से और 11 जिले जो हैं आयरन से। और ये सारा वो पूरा लिस्ट है, एक बार को आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही ग्रेव डेटा है। आप समझिए कि ये जिस तरीके से आर्सेनिक है, दुधारी तलवार है, और इसे पूरा गंगेटिक बेल्ट जो है वो तबाह है। अब हम आ जाते हैं चैप्टर नंबर 9 पर, जो कि है अर्बन डेवलपमेंट। अर्बन डेवलपमेंट के लिए बहुत सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के और स्टेट गवर्नमेंट के स्कीम्स हैं। सात निश्चय में भी इसको कवर किया गया है और इससे अर्बन डेवलपमेंट को फोकस किया जाएगा। जो ऑनगोइंग स्कीम्स हैं उसमें नमामि गंगे, दीनदयाल अंत्योदय योजना, Swachh Bharat mission, smart city, ये सब शामिल है। और जैसे पटना मेट्रो रेल प्रोजेक्ट वगैरह जो है ये भी स्टार्ट हो चुका है। लेवल ऑफ अर्बनाइजेशन जो है इसको आपको समझना होगा कि पटना डिस्ट्रिक्ट में सबसे अधिक है, जहां पर हम देखते हैं कि वो स्टेट का कैपिटल भी है, 44.3% है। इसके बाद जो लेवल ऑफ अर्बनाइजेशन जो है जो 25% से अधिक है, मुंगेर में 28%, नालंदा में 26% अप्रॉक्स, ठीक है। और बिहार की करीब 11% जो आबादी है वो अर्बन एरियाज में रहती है। जो पैटर्न है अर्बनाइजेशन का बिहार में वो काफी लोप साइडेड है और साउथ बिहार जो है यहां पर ज्यादा अर्बनाइजेशन है अगर नॉर्थ बिहार से तुलना किया जाए। रीजंस क्या हो सकते हैं जरा सोच के कमेंट सेक्शन में बताइएगा, नहीं तो फिर हम अगले स्लाइड में इसका चर्चा कर लेंगे। और यहां पर कुछ जो सात निश्चय के स्कीम्स हैं, जैसे हर घर नल का जल, हर घर पक्की गली एवं नलियां, शौचालय निर्माण, घर का सम्मान, ये सारे जो स्कीम्स हैं जो कि बहुत आपके काम के हैं। मुख्यमंत्री शहरी पेयजल निश्चय योजना, नाम से ही पता चल रहा है कि सबको सेफ ड्रिंकिंग वाटर जो है वो प्रदान किया जाए, इसके लिए पाइपलाइन वगैरह सही से डेवलप किए जाएं और यहाँ पर इससे 16 लाख हाउस होल्ड जो है लाभान्वित होंगे। मुख्यमंत्री शहरी नाली गली पक्कीकरण निश्चय योजना, ये सेवेंथ जो सात निश्चय है उसके अंतर्गत है। स्वच्छ भारत मिशन, ये सब ओल्ड टॉपिक्स हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना हाउसिंग फॉर ऑल, तो ये ग्रामीण क्षेत्र के लिए भी है, शहरी क्षेत्र के लिए भी है। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि जो तीन चैप्टर्स में काम की बातें थी उनको हम डिस्कस कर लिए, फिर हम आगे मिलेंगे तो बाकी जो भी चैप्टर्स हैं उनको कवर कर लेंगे, समराइज कर लेंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and all the best for your upcoming exam.